जय हिंद कैसे हो आप लोग फिर से मैं लेकर करके आ गया हूँ एक नया वीडियो स्वागत आपका इस वीडियो में आज मैं आपको पढ़ाऊंगा क्लाश 12 का केमेस्ट्री इसमें ओब्जेक्टिव का कुछ प्रैक्टिस करेंगे सारा कोश्चन प्रिवियस यहर में पूछा गया है उसी का आज प्रैक्टिस करेंगे ठीक है और आपको 20 क्वेश्चन में कम से कम 10 क्वेश्चन से ज़्यादा अभी जरूर करना चाहिए ज्योंकि अभी महिना चल रहा है अक्टूबर यानि कि आपके एक्जाम माद चार महिन इलम किया स्टाड करते हैं आज का वीडियो और पहला क्योंच ऑक्वादार ठोस्पदात कौम सा यज्यें इसको कौन सा ओपसेंच का आनशर颂गा तो मैं बता दू, इसका सही answer होगा, option number B, option number B, इसका सही answer हो जाएगा, ठीक है, पर टेक सवाल के बाद आपको, एक दो second का pause दूँगा, ठीक है, उसके बीच में आपको answer सोचना है, और फिर मैं answer बताऊंगा, फिर उस अनुशार आपको answer मिलाना है, कि आपने कितना answer सही किया, ठीक है, दो number question है, same question है, लेकिन option इस वार change है, दोनों question 2020 में पूछा गया है, रवादार ठोस कौन सा, इन्वेस्ट कौन रवादार ठोस है, option A, हीरा, option B, कांच, option C, रवर, option D, इन्वेस्ट कोई नहीं, पिछला question में हम क्या देखे, answer तो वहाँ पर भी देख चुके थे, य इसका answer क्या हो जाएगा, option number A, हीरा, एक, रवादार ठोस है, ठीक है, question number 3, BCC 21, इन्वेस्ट में कितना परतिशत, मुक्त अस्थान होता है, यानि कि खाली अस्थान होता, BCC में, option A कहा है, 34%, option B, 28%, option C, 32%, और option D, 30%, कौन सा होगा, इसका answer, इसका सही answer होजगा, option number C, 32%, ठीक है, तो यदि 32% खाली है, तो भड़ा कितना हुआ है, 100% में से, 32% घटा देंगे, उतना, इसमें भड़ा हुआ है, ठीक है, BCC का इसल में, question number 4, किस जोड़ों में करमसा, चतुस फलकिया और अश्ट फलकिया वाइड होता है, option number A, BCC और HCP, option B, HCP और CCP, option C, SCP और Simple Cubic, option D, BCC और FCC, इसका कौन सा answer सही होगा, इसका सही उत्तर होगा, option number B, HCP और CCP, यानि कि पहले वाले में चतुस फलकिया वाइड होगा, और दूसरे वाले में अश्ट फलकिया वाइड होगा, question number 5, इन में से कौन बेरवादार ठोस है, बेरवादार ठोस को चूरना, चाड़ों में से बेरवादार ठोस जो भी है, वो आपको बताना, option number A, quartz glass, option B, silicon carbide, option C, chrome alum, option D, graphite, इसका सही answer क्या होगा, इसका सही answer हो जाएगा, option number A, quartz glass, बेरवादार ठोस, quartz glass, ठीक है, question number 6, इन में से कौन अक्रिस्टलिय ठोस है, option number A, गड़े फाइट, option B, हीरा, option C, काच, option D, साधान नमक, 2013 में ये question पूछा जा चुका है, ठीक है, इसका कौन सा option सही होगा, इसका सही होगा, option number C, काच, ठीक है, काच हो जाएगा, अक्रिस्टलिय ठोस का उधारन, question number 7, किस दोस्ट के कारण, कीश्टल के घनत में कमी होती है, option number A, फ्रेंकल दोस, option B, सौटकी दोस, option C, फ्रेंकल दोस और सौटकी दोस दोनो, option D, इन में से कोई नहीं, क्या होगा, इसका सही आंसर, इसका सही आंसर हो जगा, option number B, सौटकी दोस, सौटकी दोस इसका सही आंसर हो जगा, ठीक है, question number 8, HCP संदचना में, पैकिंग परभाज कितना होता है, 2018 में पूछा गया question है, option number A, 0.68, option B, 0.50, option C, 0.54, option D, 0.74, कौन सही आंसर हो जगा, option number D, 0.74, ठीक है, question number 9, HCP 21 में, परभाणों के संख्या कितना होता है, 2020 का पूछा गया question है, option A, 6, option 2, 12, option C, 4, option D, 7, HCP 21 में, कितना परभाणों होता है, इसका सही आंसर हो जगा, option number A, 6 होता है, ठीक है, अगला question, question number 10, घनाकर किस्टल में, बरेवेस जालकों की संख्या कितना होता है, 22 का पूछा गया question है, option number A, 1, option B, 14, option C, 3, और option D, 4, कौन सा इसका सही आंसर होगा, इसका सही आंसर होगा, option number C, 3, 11, question, तीस जोडे में करम सर चतुस फल लिया, चतुस फल किया वाइड और अश्ट फल किया वाइड होता है, 2018 का पूछा गया question है, question साइथ पीछे repeat भी हो चुका है, तो आंसर अब आपको यह पता होना चाहिए, option A है, HCP, CCP, option B, BCC, FCC, option C, BCC, or HCP, option D, HCP, and simple cubic, कौन साइस का सही आंसर होगा, option A बता रखा था, HCP और CCP होगा, ठीक है, बारा नमर question, मूल क्रिष्टल तंत्र की संक्या कितना होता है, 2017 में पूछा गया question है, option A, 4, option B, 7, option C, 6, option D, 8, कौन साइस का सही आंसर होगा, बारा नमर का जो सही आंसर होगा, वो हो जागा, option B, यह solid state जब पढ़ाया जाता है, तो फर्स्ट दिन ही यह लेक्चर हो जाता है, कि मूल क्रिष्टल तंत्र की संक्या कितना होता है, ठीक है, तेरह नमर question, रवा में जब इलेक्ट्रोन रिनायन द्वारा खाली अस्थान में पकर लिया जाता है, तो इससे कौन सा दोस्ट करते हैं, option A, short की दोस, option B, frankal दोस, option C, उपर वाला दोनों, और option D, app केंद्र, जिसको app center भी बोलते हैं, कौन सा होगा इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होजगा, option number D, option number D, यानि कि app केंद्र इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, चोदर नमर क्वेश्चन, बेरवादार ठोस कौन सा है, 2021 का क्वेश्चन है, option number A, graphite, option B, rubber, option C, हीरा, option D, नमक, इसका सही आंसर होजगा, option number B, rubber, रबर जो है बेरवादार ठोस है, ठीक है, पंद्रा नमर क्वेश्चन, एक अश्ठ फलक रिखती कितने गोलों से घीरा राता है, 2022 में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, option number A, 4, option B, 8, option C, 6, option D, 12, इसका सही आंसर क्या होगा, option number C, इसका आंसर होजएगा, option number C, 6, ठीक है, question number 16, पहार पर जलका क्वेश्चन कम हो जाता है, क्योंकि, option A, वाई मंडलिय दाब कम होता है, option B, दाब कम होता है, option C, दाब जादा होता है, option D, हवा जादा होता है, इसका सही आंसर होजएगा, option number A, वाई मंडलिय दाब कम होता है, 17 number question, निम में से किस में, टिंडल परवाव नहीं पाया जाता है, विलियान चेप्टर का question है, 2020 में पूछा जा चुका है, option number A, चीनी का घोल, option B, सोने का कोलाइडी घोल, option C, इमल्शन, और option number D, इन में से कोई नहीं, इसका आंसर कौन सा होगा, इसका आंसर जोगा, option number A, चीनी का घोल, ठीका, चीनी का घोल इसका सही आंसर हो जाएगा, question number 18, निम में से किस समिकरन द्वारा प्रासरन दाब व्यक्त किया जाता है, option number A, P equal to CT, बटे R, B, P equal to CRT, option number C, P equal to RC, बटे T, option number D, P equal to RT, बटे में C, ये वहला आप विलियान चेप्टर में सीधे टोपिक में पढ़े होगे प्रासरन दाब, औसमोसी स्प्रेशर, तो वहाँ पर डैरेक्ट आपको फरूला पहाया गया होगा, कौन सा इसका सरी आंसर होगा, इसका सरी आंसर होजगा, option number B, P equal to CRT, ठीक है, question number 19, अल्ध पारगम जिली से प्रासरन किडिया में निकल पाते हैं, इन में से क्या निकल पाते हैं, चालो में से, सरल आयन, जटी आयन, विलायक के अनू, विले के अनू, तो इसका सरी आंसर होजगा, option number C, विलायक के अनू, ठीक है, question number 20, आदर्श विलियन का निम में से कौन सा गून है, मतला ideal solution में क्या quality होना चाहिए, option A, यह रॉल्ट के नियम का पालन नहीं करता है, option B, यह रॉल्ट के नियम का पालन करता है, option C, A और B, दोनों, option D, इन में से कोई नहीं, इसका सही उत्तर हो जागा, option number B, यह रॉल्ट के नियम का पालन करता है, मतलब की, रॉल्ट को फॉलो करना चाहिए, ठीक है, ideal solution होने के लिए, रॉल्ट के नियम का पालन करना ज़लूरी होता है, ठीक है, यह last question था, वीडियो समाब तुआ, और एक बात, आप लोग में से बहुत लोग वीडियो देखते हो, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब ने करते हो, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और, बेल एकन को दबा करके, दोस्तों के साथ, सेर कीजिए, ठीक है, जाए हिंद, देखते हैं शेचल, जाए हिंद, खाल में से वार खजय हो, ये अनल खंद, और, गजने ही कि दो आए हिंद, जाए है, भी उोग खॉजई धहीं, झाल झाल